हेलो एवरीवन, तो गाइस आज रात के खाने में हम बना रहे हैं बहुत ही टेस्टी सब्जी, तुरई और उड़द की बड़ी की सब्जी, जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है गाइस। इसे बनाने के लिए हमने लिया है एक केजी के अकॉर्डिंग तुरई है, जो कि आप देख सकते हो। तो सबसे पहले इसे हम छील कर साफ़ करेंगे गाइस। तो इसको छीलने के लिए हमने चक्कू की हेल्प से दोनों किनारे को कट कर लिया है और एक छीलन की हेल्प से इसे अच्छे से छील लेंगे। हम लोग गाइस इसे nenua भी बोलते हैं, आप लोग इसे क्या कहते हैं हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। तो गाइस इसी तरीके से हम इसे अच्छे से छील लेंगे सारे नेनुए को, यानी तुरई को। और छीलने के बाद गाइस हम इसे धो लेंगे, क्योंकि अभी इसको धोना बहुत ज़रूरी है। इसके छिलके को निकाल कर धोने के बाद ही काटना आसान होता है। तो गाइस इसी तरीके से हमने सबको धो लिया है और छील लिया है। अब इसे हम पीस में कट कर रहे हैं। तो आप देख सकते हो कि थोड़ा लंबा लंबा पीस है और बीच से हम इसे कट करेंगे। तो गाइस इस तरीके से सब्जी ये तुरई काटने पे बहुत अच्छे से गल जाती है और बहुत ही टेस्टी सब्जी बन के रेडी होती है। तो हमने इसी तरीके से पतले पतले साइज में कट कर लिए हैं और अब हम इसको बनाएंगे प्याज के तड़के के साथ, क्योंकि इसके साथ बहुत ही टेस्टी लगता है गाइस। तो दो मीडियम साइज़ के प्याज हमने छील कर इसे कट कर लिए हैं और अब हमने गैस को ऑन किया है और इस पे रखेंगे कढ़ाई। तो गाइस हमने इसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है और इसमें अब डालेंगे गाइस उड़द की बड़ी। तो आपको दिखा देते हैं, ये उड़द की बड़ी है जो कि हमने कुछ दिन पहले ही वीडियो इसका शेयर किया है, हमारे चैनल पे है, अगर आपको चाहिए तो जाकर देख सकते हैं। तो हमने इसको थोड़ा सा लिया है, बहुत ज़्यादा सब्जी में नहीं डाला जाता है। तो इसको डालकर हम अच्छे से इसे भूनेंगे जब तक कि ये गोल्डन कलर पे ना आ जाए। तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे ही रख के इसे भूनना होता है, नहीं तो ये जल जाएगा, फिर सब्जी का टेस्ट बहुत ही ख़राब आता है। तो गाइस इसी तरीके से हमने इसे गोल्डन कलर पे भून लिया है और इसे भूनने के बाद हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसे भूनना नहीं होता है। तो ये उड़द की बड़ी जो है वो गोल्डन कलर पे भून के रेडी हो गई है। अब कढ़ाई में थोड़ा सा और तेल डालेंगे सरसों का और इसमें थोड़ा सा जीरा डाल रहे हैं चटकने के लिए। जब ये चटकने लगे तो दो सूखे लाल मिर्च डालेंगे और इसे भी हल्का सा भून लेंगे। इसके बाद हमने जो कटे हुए प्याज थे उसे डाल देंगे और इसे डालने के बाद गाइस हम इसे भूनेंगे, गोल्डन कलर पे आने देंगे। तब तक हमने एक खलबट्टा लिया है और उसमें डालेंगे थोड़े से लहसुन, थोड़े से अदरक कटे हुए और इसमें थोड़े से इलायची लौंग है, थोड़े से काली मिर्च है, दो हरी मिर्च है और इसको डालकर अच्छे से हम कूट लेंगे बारीक, जिससे कि बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है सब्जी का। तो जो गोल्डन कलर पे अभी हुआ नहीं है, प्याज भून रहा है, तो हमने इसी में डाल दिया है जो जो खलबट्टे में कूटा हुआ अदरक लहसुन है, उसे डालकर हम अच्छे से मिक्स करके इसे मीडियम फ्लेम पे ही हम भून रहे हैं। तो थोड़े देर में ये भून के रेडी हो जाएगा गाइस। जब तक प्याज भून रहे हैं तब तक हम बना रहे हैं एक प्यूरी। इसके लिए हमने जार लिया है और उसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर कट करके और इसमें हमने थोड़े से कच्चे वाले मूंगफली डाल दिए हैं, जिससे कि बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और इसका प्यूरी बना लेंगे। प्याज हमारा भुन गया है, इसमें हम डाल रहे हैं हल्दी, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। ज़्यादा मसाले नहीं डालेंगे और इसमें जो प्यूरी है उसे हम डाल देते हैं। इसे डालने के बाद हम मिक्स कर लेंगे गाइस। तो अभी हमने थोड़ा सा भी पानी नहीं डाला है और इसे भूनने के लिए हमने अब जो जार है उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके हम इसमें डाल दे रहे हैं, जिससे कि मसाले अच्छे से भुन जाए। तो इसे हम भुनेंगे गाइस। आप देख सकते हो कि बहुत अच्छे से ये मसाले भुनने हैं कि कच्चापन न रह जाए। थोड़े देर में ये जब देख सकते हैं आप कि तेल छोड़ दिए हैं। जब तेल छोड़ दिए हैं तो अब हम इसमें डाल रहे हैं जो तुरई कटी हुई है उसे, इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये गाइस सब्ज़ी इतनी टेस्टी बनती है कि आप रोटी, पराठा या पूड़ी के साथ भी खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगती है। जो लोग खाए होंगे उन्हें इस सब्ज़ी का टेस्ट पता होगा। तो गाइस इसमें जो भुने हुए उड़द की बड़ी थे उसे डाल देंगे और ऊपर से हमने स्वाद के अनुसार नमक डाला है और इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो गाइस ये सब्जी में मसाले, नमक सब रेडी हो गए हैं। अब इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है क्योंकि तुरई पानी छोड़ता है। तो अब हम इसे ढककर मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे और बीच-बीच में हम इसे ढक्कन को हटाकर मिक्स करके चला लेंगे, जिससे कि सब्जी नीचे से चिपके भी ना और पता भी चले कि कहाँ तक बन पाई है सब्जी। तो इसी तरह हमने बीच-बीच में दो तीन बार के करीब में मिक्स किया है ढक्कन हटाकर और इसे ढककर पकने के लिए छोड़ दिया है। मतलब ये turai ki sabji बनाने में गाइस थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि ये जो तुरई है वो पानी बहुत ज़्यादा छोड़ता है। तो अगर आप इसमें चना दाल या कोई भी ऐसा चीज़ डालेंगे, चना है या कुछ भी, तो वो पक के रेडी हो जाता है इसी के पानी से। तो इस सब्ज़ी में पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया जाता है और आप देख सकते हो कि अभी भी इसमें बहुत सारा पानी है। लगभग सब्जी पक चुकी है लेकिन पानी है तो थोड़ा सा और पकाना पड़ता है गाइस। तो हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, मसाले भी बिल्कुल रेडी है और ढककर पका दिए। मतलब इसको पकाने में एक से डेढ़ घंटे तक का टाइम लगता है क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा होता है। तो ये सब्जी रेडी हो गई है शाम के खाने के लिए। अब हम आपको कट करके दिखाते हैं। देखिए उड़द की बड़ी जो है वो रेडी हो गई है बिल्कुल पक्के। तो अब गैस की फ्लेम बंद करके हमने इसे गैस से उतार लिया है। अब हम लेंगे एक सर्विंग बाउल और उसमें सारी सब्जियों को निकाल देंगे गाइस। तो आप देख सकते हो कि गाइस इतनी सब्जी है कि तीन चार लोग आराम से खा सकते हैं और बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है गाइस। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तुरई के साथ उड़द दाल badi ki sabji बहुत ही टेस्टी लगती है गाइस। तो अगर आपको पसंद आए तो हमें ज़रूर बताइएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा कि कैसे बने हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ इसे शेयर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में अपने, तब तक के लिए हर हर महादेव।